आज आपके साथ मैं chicken changezi की recipe शेयर करूंगी। आपके घर में पार्टी हो या मेहमान आ रहे हों या आपको अपने घर वालों को कुछ स्पेशल खिलाने का दिल कर रहा हो तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुरू करते हैं मैरिनेशन से। ये मैंने आधा किलो चिकन लिया है, इसको मैंने पहले से धो के साफ़ करके रख लिया है। इसमें ऐड करते हैं दही पचास ग्राम, अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच और ये आधा नींबू का रस इसमें ऐड करेंगे। नमक स्वाद के अनुसार। सबको मिक्स करिए और आधा घंटे के लिए इसे मैरिनेट होने को रख देते हैं। जब तक हमारा चिकन होता है मैरिनेट, हम करते हैं ग्रेवी की तैयारी। एक कढ़ाई ली, इसको गैस पे मैंने रख दिया है। अब इसमें डायरेक्टली चिकन को ऐड कर देते हैं, इसमें कोई ऑयल वगैरह नहीं डालना है। इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, तो मिक्स कर देंगे। इसको हाई फ्लेम पर कुक होने देंगे। ये अभी अपना पानी बहुत छोड़ेगा। ये देखिए, मैंने इसमें कोई पानी ऐड नहीं किया है, ये इसका खुद का पानी है जो मैरिनेशन से इसके छूटा है। अब इसको जब तक पकाएंगे जब तक ये पूरा पानी खुश्क नहीं हो जाता। ये देखिए, चिकन का पानी पूरा जल चुका है। अब इसको करते हैं साइड में और बनाते हैं ग्रेवी। कढ़ाई में मैंने चार से पाँच टेबल स्पून तेल डाल के गरम कर लिया है। इसमें ऐड करते हैं प्याज। तो मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज काट के रखी थी। इसको थोड़ा सा सौटे करेंगे, थोड़ी सी ट्रांसपेरेंट हो जाए। फ्लेम को हाई रखेंगे। प्याज हल्की से ट्रांसपेरेंट हो हो चुकी है। इसमें ऐड करते हैं काजू। ये दस से बारह काजू हैं। दोनों चीज़ों को लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए, हमारे काजू और प्याज दोनों लाइट ब्राउन कलर के हो चुके हैं। अब इनको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा करके इनका पेस्ट बना लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट।
इसको भूनेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट भुन चुका है, इसमें ऐड करेंगे टमाटो पेस्ट। ये मैंने दो टमाटर मीडियम साइज़ के पीस लिए थे। अब इसको बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और बहुत अच्छी तरह इसको भूनेंगे। देखिए टमाटर हमारे बहुत अच्छे से भून चुके हैं। इसमें ऐड करते हैं धनिया एक टेबल स्पून भर के। इसको मिक्स करिए, चलाइए। अब इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच red chilli powder, chaat masala एक चम्मच, Garam masala एक चम्मच और ये नमक। इसको ठीक से भूनिए, मसाले अच्छे से भुन जाएं। मसाले भुन चुके हैं, इसमें ऐड करेंगे अब दूध एक कप और इसको बराबर चलाते रहेंगे। इसमें हाथ आपको नहीं रोकना जब तक कि एक बॉईल नहीं निकल जाता, तो दूध फटने का डर रहता है, इसलिए आप बराबर इसको चलाते रहिए। दूध हमारा उबल चुका है। अब इस स्टेज पर जाती है ये क्रीम, तीन से चार टेबल स्पून भर के। इसको भी मिक्स करेंगे और इसको भी चलाते रहेंगे जब तक कि इसमें भी एक उबाल नहीं आ जाता। बराबर चलाते रहिए। ये देखिए दूध मलाई सब कुछ अच्छे से पक चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे काजू ऑनियन का पेस्ट जो मैंने पहले बना के रखा। इसको मिक्स करें पूरे मसाले के साथ और थोड़ा सा पकने दें। फ्लेम को हाई रखें। सारे मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। देखिए क्या अच्छी खुशबू आ रही है। इसमें ऐड करते हैं चिकन जो फ्राई करके रखा था। इसको मिक्स करें, अच्छे से चलाइए, एक दो मिनट तक इसको ऐसे पकाइए ताकि सारे मसाले इसके अंदर अच्छे से एब्ज़ॉर्ब हो जाएं। अब इस स्टेज पर जाती है ये हमारी कसूरी मेथी। ये बहुत फुल फ्लेवर होती है, इसको ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका और बहुत अच्छा फ्लेवर भी आता है। दो से तीन मिनट के लिए इसको ढक के पकाते हैं।
ये दो से तीन मिनट हो चुके हैं, इसको मैंने अच्छे से चलाया। अब इसमें ऐड करेंगे हम थोड़ा सा पानी। वैसे आप जितनी गाढ़ी जितनी पतली ग्रेवी खाना चाहें उस हिसाब से आप पानी ऐड कर सकते हैं। अब इसको दस से पंद्रह मिनट हम ढक के पकाएंगे जब तक कि हमारा चिकन पक नहीं जाता। ये देखिए चिकन हमारा हो चुका है तैयार। अब हम इसको करते हैं सर्व।
अगर मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।